गाइस सक्सेजर का मतलब होता है अगला और प्रेडेसेसर का मतलब होता है पिछला तो जब भी हमें किसी नंबर का सक्सेजर नंबर पता करना हो तो हम उस नंबर में प्लस वन कर देते हैं तो हमें सक्सेजर मिल जाता है और जब भी हमें प्रेडेसेसर पता करना हो तो हम उस minus 1 कर देते हैं, तो हमें predecessor में जाता है, जैसे यह आप हमें number लेती हूं, 9, 4, 2, 1, 8, अगर इसका हमें successor पता करना है, तो हमें plus 1 करेंगे, और हमें number रूल जाएगा, 9, 4, 2, 1, 9, तो यह 9, 4, 2, 1, 8 का successor है, इसी तरीके से, अगर हमें number ले लिया, 3, 4, 2, 7, 6, तो इसमें से हम minus 1 करेंगे, तो जो number मिलेगा हमें, वो होगा 3, 4, 2, 7, 5, इसका predecessor, successor को हम after number और predecessor को हम before number भी बोलते हैं, if you like the video, please like, subscribe and share.